महाराष्ट्र में खोखे को लेकर सियासी जंग तेज हो गई है। शिंदे इस पर आपत्ति पहले ही जता चुके हैं, लेकिन उद्धव ठाकरे गुट की तरफ से लगातार हमले हो रहे थे। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने शिवसेना उद्धव बालासाहेब ठाकरे प्रमुख उद्धव ठाकरे को फ्रिज के डिब्बों का खुलासा करने की चेतावनी दे दी है। खोखे के जवाब में फ्रिज के डिब्बे, ये राजनीति का अलग ही दौर देखने को मिल रहा है महाराष्ट्र में। ठाकरे लगातार राज्य की सरकार पर करोड़ों रुपए लेकर बगावत करने के आरोप लगा रहे हैं। जून जुलाई में शिंदे के नेतृत्व में शिवसेना के करीब 40 विधायकों ने अलग होने का फैसला किया था। विदर्भ में जनसभा को संबोधित करते हुए उद्धव ठाकरे ने कहा था कि शिंदे फडणवीस सरकार खोखा सरकार के नाम से बदनाम है। उन्होंने कहा था कि निर्दलीय विधायक बच्चू कडू भी कह रहे हैं कि शादियों और सामाजिक समारोह में लोग खोखे के बारे में मजाक उड़ा रहे हैं और ये अनुचित और शर्मिंदा करने वाली छवि उनकी तरफ से बनाई गई। अब सीएम एकनाथ शिंदे का कहना है कि किसी के बारे में गलत बात करने की एक सीमा होती है। उन्होंने जोर देकर कहा कि वो अपनी छवि के खिलाफ इतने निचले स्तर के और नुकसान पहुंचाने वाले बयान को बर्दाश्त नहीं करेंगे। शिंदे उद्धव को चेतावनी भरे लहजे में कह रहे हैं कि हम ये भी जांच करेंगे कि फ्रिज के डिब्बों के जरिए खोखे कहां गए, इसके बारे में पूरा खुलासा कर देंगे। क्या कंटेनर से आए डिब्बे फ्रिज के डिब्बों के जरिए चले गए? पूरा महाराष्ट्र जानता है कि कौन इन डिब्बों को ले सकता है और ऐसा न करने की ताकत किसके पास है। एक दिन सभी चीजें रोशनी में आएंगी। दरअसल अपने मंत्रियों और विधायकों के साथ कामाख्या देवी के दर्शन करने के बाद मुंबई वापस लौटे सीएम मीडिया से बात कर रहे थे। उद्धव ठाकरे को आड़े हाथों लेते हुए शिंदे ने कहा कि मुझ पर और हमारे समर्थकों पर झूठे आरोप लगाने वालों को पहले अपने गिरेबां में झांकना चाहिए, वो कितने ईमानदार हैं। शिंदे यही नहीं रुके, उन्होंने कहा कि मुझ पर खोखे का आरोप लगाने वालों के फ्रिज में रखे गए खोखे कहां गए, अगर इसका खुलासा कर दूंगा तो भारी पड़ जाएगा। आपको बता दें कि इसके पहले शनिवार को राज्य के शिक्षा मंत्री और बाला साहेब शिवसेना के प्रवक्ता दीपक केसरकर ने उद्धव ठाकरे के आरोप पर पलटवार किया था, जिसमें उन्होंने भी फ्रिज के खोखे की बात को उजागर करने का इशारा किया था, धमकी दी थी एक तरीके से। केसरकर ने उद्धव ठाकरे पर निशाना साधते हुए कहा था कि हम फ्रिज में बक्सों का पता लगाएंगे, फ्रिज से कंटेनरों के बड़े-बड़े डिब्बे कहां गए ये पूरा महाराष्ट्र जानता है। अब अगर उद्धव ठाकरे ने खोखे का नाम लिया तो हम भी फ्रिज के खोखे की जानकारी देंगे। हालांकि शिंदे गुट की तरफ से फ्रिज के खोखों की बात की जा रही है, उसका पूरा मामला यह है कि जब उद्धव ठाकरे ने बीजेपी से अलग होने का फैसला किया और महाविकास अघाड़ी के साथ मिलकर सरकार चलाने का फैसला किया था, तो उस समय कांग्रेस और एनसीपी के विधायक उनको बतौर मुख्यमंत्री स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थे। लिहाजा उद्धव ठाकरे की ओर से इस तरह का आरोप शिंदे गुट की तरफ से लगाया जाता है, जो आरोप अभी उद्धव की तर-, अ, ग्रुप की तरफ से शिंदे पर लगाए जाते हैं कि उस समय पर उद्धव ठाकरे गुट की तरफ से पैसे दिए गए थे और फ्रिज के डब्बों का जो बार-बार कहा जाता है वो शिंदे गुट इसी तरह के आरोप लगाए। दोनों तरफ से एक जैसे आरोप कि आपने विधायक खरीद के खुद को मुख्यमंत्री बनाया, ये कह रहे हैं कि आपने बगावत की पैसे लेकर।
शिंदे गुट Uddhav की पोल खोलने की बात कह रहा है इस मामले में। हालांकि इसकी कोई आधिकारिक जानकारी नहीं है और ना ही हम इस बात की पुष्टि करते हैं कि इस तरह का कोई भी मामला सामने आया है, क्योंकि आधिकारिक तौर पर कभी इस तरह की कोई जानकारी नहीं आई, किसी जांच एजेंसी की तरफ से बात सामने नहीं है। राजनीतिक बयानबाजी अलबत्ता खूब होती है, बड़े बड़े जिम्मेदार नेता इस पर बयान देते दिखाई देते हैं। और यही कह रहा था मैं शुरुआत में कि महाराष्ट्र की राजनीति का एकदम अलग ही दौर देखने को मिल रहा है, लेन देन की जमकर बात हो रही है। उद्धव ठाकरे ने कोई लेन देन किया नहीं किया, कोई पुष्टि नहीं है इस बात की, लेकिन शिंदे गुट इसके आरोप लगाता है। ठीक ऐसा ही शिंदे गुट के विषय में है। शिंदे गुट का कहना है कि छवि खराब करने के लिए बार बार इस तरह की बात खोके खोके कहते हैं, चालीस खोके एकदम ओके जैसे नारे देते हैं। लेकिन महाराष्ट्र में कई राजनीतिक दलों के नेता दबी जुबान में इस तरह की बातें करते रहते हैं। एनसीपी और कांग्रेस के विधायकों को मैनेज करने के लिए Uddhav ने पैसे दिए थे, ये बात आ, कही जाती रही है। ये बात कोई पहली बार नहीं कही गई है। इसके पहले भी जब महाराष्ट्र के विधानसभा का मानसून सत्र चल रहा था, ऐसे आरोप खूब लगाए गए थे, लेकिन अब एक बार फिर से खोखे पर सियासी जंग शुरू हो गई है। एकनाथ शिंदे ने स्पष्टता कह दिया है कि हम इस तरह के आरोप जो छवि खराब करने वाले हैं उनको बर्दाश्त नहीं। उन्होंने कानूनी कार्रवाई की बात भी पहले कही थी, आपको याद होगा, जब ये आरोप बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे या उद्धव गुट की तरफ से बार बार इस तरह के हमले किए जा रहे थे, तो उन्होंने कहा था ऐसा कोई भी कहता है तो वो मानहानि का मुकदमा दाखिल करेंगे इतने पैसे के लिहाज से। वहीं दूसरी तरफ उद्धव ठाकरे को लेकर अब उन्होंने पलटवार करना शुरू कर दिया। फ्रिज में कौन से खोखे थे, किसको गए थे, किसने लिए थे, इसका खुलासा कर दूंगा। अब ये क्या खुलासा है, कोई राजदार हैं, शिंदे को कोई जानकारी है, और अगर ऐसी है कोई गलत बात हुई है तो क्यों छुपा के बैठे हैं, बताते क्यों नहीं? इस तरह के सवाल भी निश्चित तौर पर उनसे पूछे जाएंगे आने वाले दिनों में। और राजनीतिक विश्लेषकों का तो यही मानना है कि ये राजनीतिक बयानबाजियां हैं, इमेज बहुत महत्वपूर्ण होती है। कहीं ना कहीं उद्धव ठाकरे ये कोशिश कर रहे हैं बताने की कि उनके साथ जो बगावत हुई है वो पैसे लेकर की गई है, उनके साथ गद्दारी की गई है सत्ता के लिए, पैसे के लिए। वो इस बात, इस नैरेटिव को सेट करना चाहते हैं। शिंदे भी इस बात को जानते हैं कि लोगों के बीच में बार बार जो बात कही जाती है उसका असर पड़ता है, लिहाजा वो पहले भी इसको गंभीरता से ले चुके हैं और छवि खराब करने के किसी प्रयास को वो स्वीकार नहीं करेंगे। इस बात को स्पष्टता कह रहे हैं, वो कह रहे हैं मैं भी आपके खिलाफ खुलासे कर दूंगा।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।